क्या स्थिति आ गई थी कि आपने waqf board बनाने के लिए अधिनियम लाया? देश की सारी संपत्ति आपने waqf board नाम के लुटेरे संस्था को आपने दे दिया। मैं तो उसको waqf board नहीं कहता हूँ, मैं एक लुटेरा संस्था कहता हूँ। hindu तो छोड़ दीजिए, मुसलमान के किसी खिलाड़ियों को सुना है कि आपने waqf board ने कहीं किसी सम्मान किया हो, किसी गरीब को मदद किया हो? waqf board आपके संपत्ति पर अगर दावा करती है तो इसकी सुनवाई ना तो किसी थाने में होगी, ना किसी न्यायालय में होगी। हद तो ये हो गई कि waqf board ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के ही जमीन पे कब्जा कर लिया। न्यायालय अब जाए तो जाए कहाँ?
waqf board के पास तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा ज़मीन है, रेलवे और आर्मी के बाद। भाई कैसे आई?
अभी उसके काम क्या है आपको पता है? काम है आतंकवादियों को समर्थन देना, आतंकवादियों के लिए देश के सर्वोच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाना।
आज जो है संसद में waqf board अमेंडमेंट एक्ट आया है, सरकार बिल लेकर आई है, संशोधन कर रही है, सरकार अपने फायदे गिनवा रही है इस बिल के, लेकिन दूसरी तरफ विपक्षी पार्टियां है कह रही है इस बिल को लाने की कोई आवश्यकता नहीं थी, इससे जो है देश में माहौल खराब होगा। कैसे देखते हैं सरकार के इस फैसले को?
ये जो विपक्ष कह रही है ना कि ये संशोधन बिल क्यों लाया गया, मैं विपक्ष से पूछना चाहता हूँ, क्या स्थिति आ गई थी कि आपने waqf board बनाने के लिए अधिनियम लाया? नेहरू जी ने उन्नीस सौ चौवन चौवन में क्या ऐसी स्थिति या परिस्थिति आ गई थी कि देश की सारी संपत्ति आपने waqf board नाम के लुटेरे संस्था को आपने दे दिया। मैं तो उसको waqf board नहीं कहता हूँ, मैं एक लुटेरा संस्था कहता हूँ। जो बंटवारे के समय हिंदुस्तान से लोग पाकिस्तान गए, उनकी जमीन जायदाद उस पर कब्जा भारत सरकार का होना चाहिए, ना कि आप किसी संस्था को दे देंगे waqf board नाम के संस्था को। और ये ऐसी संस्था है जिसके पास आठ लाख से ज़्यादा संपत्ति है, मैं उसका मूल्य नहीं बता रहा हूँ, आठ लाख से ज़्यादा संपत्ति, ये सबसे बड़ी संस्था है। और कभी आपने सुना है किसी प्राकृतिक आपदा में कि waqf board ने कहीं एक रुपए का मदद कहीं किया हो? कहीं नहीं। ये किसी खिलाड़ियों को मदद करते हुए hindu तो छोड़ दीजिए, मुसलमान के किसी खिलाड़ियों को सुना है कि आपने waqf board ने कहीं किसी सम्मान किया हो, किसी गरीब को मदद किया हो? ये waqf board पे पूरे तरीके से इसको बैन लग जाना चाहिए, मैं तो ये कहूँगा।
इस बिल में जो है, ये जो है उन्नीस सौ पंचानवे में भी बिल लाया गया था और उसमें देखा गया यूपीए सरकार इसकी शक्तियों को और बढ़ा देती है, तो मोदी सरकार जो इस बिल को ला रही है, क्या इस पे लगाम लगाएगी, इसकी शक्तियों को अपने हाथ में रखेगी?
ये बिल बहुत जल्द आ जाना चाहिए, मैं तो कहूँगा कि 2014 में ही आ जाना चाहिए था, लेकिन अब आई है तो ये जनता के हित के लिए है, ये देश के भलाई के लिए है। क्योंकि waqf board, आप बताइए क्या काम करती है waqf board? इसका कुछ काम नहीं है। और waqf board में जो बैठे हुए हैं वो सारे कांग्रेस के नेता है, सारे कांग्रेस के नेता waqf board में बैठे हुए हैं। आप सुन लीजिए, waqf board आपके संपत्ति पर अगर दावा करती है कि ये सम, ये माइक मेरी है, तो इसकी सुनवाई ना तो किसी थाने में होगी, ना किसी न्यायालय में होगी। हद तो ये हो गई कि waqf board ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के ही जमीन पे कब्जा कर लिया।
न्यायालय अब जाए तो जाए कहाँ भैया, जनता तो न्यायालय में जाएगी और न्यायालय के ही जमीन को जब कब्जा कर लिया जा रहा है।
असदुद्दीन ओवैसी आज कह रहे हैं कि सरकार की जो नजर है, मोदी सरकार की नजर waqf board के संपत्तियों पर है, जमीन पर है, और इसलिए सरकार इसमें संशोधन कर रही है।
बिल्कुल क्यों नहीं नजर रहेगी सरकार की? सरकार की नजर बिल्कुल होनी चाहिए। Waqf board जो लोग, मैं तो कहूंगा जो लोग चिल्ला रहे थे कि राम मंदिर के जगह अस्पताल बना दिया जाए, तो अस्पताल बना दिया जाए। Waqf board के पास इतनी सारी जमीनें हैं, आवाज उठाए लोग।
नहीं, वो क्लेम कर रही है जो जमीन है आप डिफेंस को दे सकते हैं, आप भाजपा के अपने नेताओं को दे सकते हैं, आप अपने लाभार्थी योजना का इस्तेमाल इसके जमीन पे कर सकते हैं।
अच्छा, वो उस जमीन पे अगर स्कूल बने, कॉलेज बने, तो उससे किसको फायदा होगा? पूरे देश की जनता को फायदा होगा ना। तो अस्पताल बनाए, स्कूल बनाए। और ये ओवैसी जैसे यही लोग हैं जो गाजा का समर्थन करने वाले, ये बांग्लादेश के उपद्रवियों को समर्थन करने वाले लोग, आज ये ओवैसी जैसे लोग Waqf board पे जो है कि अपना ज्ञान दे रहे हैं। ये ओवैसी जैसे लोग और akhilesh yadav जैसे लोग ही तो इनके अपने पीडीएफ फॉर्मूले में देश को बांट के रखा है। आज अगर modi जी ने लाया है संशोधन बिल, क्या है उसमें कि महिलाओं की भी उसमें भागीदारी होनी चाहिए, महिलाओं की भाग और गैर मुस्लिमों का भी उसमें जो है भागीदारी होना चाहिए, तो बहुत अच्छी बात है।
हाँ, उसमें साफ साफ कहा गया है कि muslim समाज को जो आम समाज है, muslim का जो आम वर्ग है, उसको उसका फायदा नहीं मिल रहा था, कुछ खास लोगों ने कब्जा कर रखा था, तो आम muslim समाज को फायदा दिलाने के लिए संशोधन किया गया।
बिल्कुल सही बात है, इसमें देश की जनता को समझना पड़ेगा, हमको आपको समझना होगा। modi जी अपना घर बनवाने के लिए Waqf board पे संशोधन नहीं कर रहे हैं। Waqf board में जो संशोधन हो रहा है वो कहीं ना कहीं देश की जनता के लिए हो रहा है, देश की भलाई के लिए हो रहा है। ये जो महंगी महंगी जमीनें और इमारतें ये लोगों ने कब्जा करके रखा है, ये देश की जनता के लिए यूज में होना चाहिए, देश की भलाई में होना चाहिए। कोई काम नहीं है Waqf board का, एक रुपये का आज तक Waqf board का क्या ऑडिट है, क्या इनकम है, क्या ये, ये सार्वजनिक करे।
रामपुर से सपा के सांसद है, उन्होंने कहा है ये हमारे मजहब में दखल अंदाजी है और इसके बाद जो है हो सकता है कुछ muslim समाज सड़क पे भी उतर जाए। उन्होंने साफ साफ सदन के अंदर ये बातें कही है, तो क्या ये एक उकसाने वाला बयान नहीं है?
ये देखिए, ये पूरे तरीके से भड़काने वाली साजिश हो रही है। जिस तरह से आरक्षण के आड़ में बांग्लादेश को जलाया है, वहाँ पे हिंदुओं का नरसंहार हो रहा है, वही स्थिति छः करोड़ रोहिंग्या घुसपैठिए जो है वो तो घुस चुके हैं। तो कहीं ना कहीं ये माचिस लगाने का काम ये, ये लोग कर रहे हैं। आप देखिए, कांग्रेस के पूर्व विदेश मंत्री सलमान खुर्शीद ने क्या कहा कि जो स्थिति बांग्लादेश में है वो स्थिति भारत में होगी। तो कहीं ना कहीं ये भारत को फिर से एक जलाने की साजिश जो कांग्रेस की रही है ना, पिछले 10-15 सालों से शांति तरीके से भारत विकास की ओर बढ़ रहा है modi जी के नेतृत्व में, कहीं कोई दम दम बम धमाका नहीं, कोई कोई उपद्रव नहीं, लेकिन ये कांग्रेस के हाथ में खुजली हो रही है क्योंकि इन्होंने कई सालों से जो है कि बम धमाका नहीं करवाया, कहीं कोई उपद्रव नहीं करवाया। तो विपक्ष पूरे तरीके से अपने खास वोटर, खास शुभचिंतकों को उकसा रही है कि आप सड़कों पे उतरो, और waqf board के आड़ में हिंदुस्तान को भी जलाओ, हिंदुस्तान को भी लूट डालो, तो पूरे तरीके से साजिश है।
आप बता रहे एक साजिश हिंदुस्तान को बांग्लादेश की तर्ज पर सुलगाने की विपक्ष की तरफ से रची जा रही है। भारत सरकार तैयार है, मुस्तैद है, खुफिया एजेंसी अलर्ट मोड पे है, पूरी तैयारी है भारत सरकार की।
अगर सत्ता में मोदी जी नहीं रहे, मोदी जी के नेतृत्व में नहीं रहे, हिंदुस्तान को जलने में एक सेकेंड का टाइम नहीं लगेगा। ये लोग पूरे तरीके से तैयार है। पूरे आज एक हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेश था, पाकिस्तान से हमारे रिश्ते शुरू से ही जो है कि आप देख रहे हैं, चाइना से जो रिश्ता है वो भी देख रहे हैं। एक बंगाल था जो हमारे मोदी जी के नेतृत्व में और वहाँ के जो पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना जी के नेतृत्व में काफ़ी अच्छे से, चाहे वो रेल मार्ग हो, ट्रेन मार्ग हो, अच्छे से आगे चल रहा था। ये यही हजम नहीं हो रहा था चाइना और पाकिस्तान को और हमारे विपक्ष को ये हजम नहीं हो रहा था। आज बांग्लादेश में इन्होंने तख्ता पलट किया और बांग्लादेश के सहारे, और बंगाल में अब देख सकते हैं कि किस तरह की सत्ता है। वहाँ पे ममता बनर्जी कहती है कि हम सारे लोगों को जो घुसपैठिए है उसको शरण देंगे। तो बंगाल के रास्ते जो भारत को जलाने का संयंत्र हो हो रहा है, इसको देश की जनता को समझना होगा और एकजुट होना होगा। और ये जो अधिनियम आया है waqf board पे कैंची चलने का काम, ये जनता के हित के लिए है, भलाई के लिए है। इसमें भाई साहब कई हजार मुसलमानों ने इसके खिलाफ शिकायत किया है। हिंदू की तो संपत्ति इसने waqf board ने कब्जा किया किया है, मुसलमानों का भी संपत्ति waqf board कब्जा करके रखा है। तो कई सारे ऐसे इस्लामिक और मुसलमानों के संगठन है जो ये चाहते हैं कि waqf board में जो बदलाव हो, ये जो उनका तानाशाह है waqf board का जो नियम कानून उसमें बदलाव हो, और जो जो जमीनें या जो जो संपत्ति झंझट में है जिस पे कार्रवाई चल रही है उसका सबसे पहले जो है कि सुनवाई हो और उसको निपटारा देकर पीड़ितों का जो है कि एकदम जो है कि उसको क्लियर किया जाए और बैन भी लगना चाहिए। तो सही बात
बैन लगना चाहिए।
बिल्कुल, क्योंकि देखिए waqf board जो है वो एक गुंडागर्दी का, माफिया राज का, आतंकवाद का एक टूल बन चुका है। waqf board 1921 से जब 24 में बना था, उसको क्यों बनाया गया था? शिया सुन्नी ज़मीन के विवाद को निपटाने के लिए बनाया गया था, ठीक है। लेकिन बाद में आते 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 नब्बे के दशक में कांग्रेस सरकार ने उसको इतने अंधे अधिकार दे दिए, इतने अंधे अधिकार दे दिए कि उसने ताजमहल पे दावा ठोक दिया कि ताजमहल की ज़मीन हमारी है। जो हाई कोर्ट है उसकी ज़मीन पे दावा ठोक दिया।
ताजमहल की जमीन किसकी है?
आप ही बताओ किसकी है?
नहीं आप बताओ वो किसके अंडर में काम कर रही है? भाई ताजमहल भी तो सरकार की प्रॉपर्टी है।
मैं बताऊंगा किसके अंडर में, किसके अंडर में, अरे किस
और ये बताओ, और ये आरएसएस बजरंग दल क्यों काम कर रही है हिंदुस्तान के अंदर? है?
आरएसएस बजरंग दल से आपको क्या तकलीफ है बताइए मुझे।
नहीं, waqf board से क्या तकलीफ, इनको बैन कर देना चाहिए।
एक मिनट एक मिनट, क्या क्या, क्या नाम है भाई साहब आपका?
एक सेकंड, अरे एक सेकंड, अरे एक, एक सेकंड, अरे एक सेकंड, अरे लड़ना नहीं है, लड़ना नहीं है, आराम से, आराम से, आराम।
नाम से क्या लेना नहीं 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 हाँ बताओ।
मैं मैं इनकी बात कर देता हूँ। आरएसएस ने, बजरंग दल ने भारत में कौन सी जमीन पर कब्जा कर रखा है? अरे डायलॉग नहीं, कब का है?
जमीन पर कब्जा कहाँ है? ये वक्फ बोर्ड कोई आज की थोड़ी है तो ये कब की है?
कब अभी मैंने बताया था।
कब का है? जब देश आज़ाद हुआ तब से ये प्रॉपर्टी।
देश जब आज़ाद नहीं हुआ था उससे पहले से बना हुआ है तुम्हें कुछ नहीं पता बस बोलने से मतलब है।
तो फिर नहीं बोलना फिर तुम ये ये बात कैसे कह रहे बैन कर दोगे?
कब बना था कब बना था? वक्फ बोर्ड एक सेकंड कब कब बना था?
नहीं ये बताओ।
कब बना था वक्फ
कब बना था वो?
चाहे कभी बना हो लेकिन हम तो देखते आ रहे हैं। पैंतीस साल की एज हो रही है हमें तो जब से बने।
ना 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 ना, रुकिए रुकिए, हम बताते
आप
ये नहीं पता कब बना था।
नहीं, एक मिनट एक मिनट, अभी एक मिनट, अभी अगर इनसे कुछ प्यार से बोल दिया जाए वो बोर्ड के बारे में या किसी और चीज़ों के बारे में जो आतंकवादी संगठन है, तब इनके छाती पे सांप लौटने लगता है। मेरे भाई आप मुझे केवल ये जवाब दीजिए, मेरा नाम अमन शुक्ला, आपका नाम क्या है? नाम बताइए।
इमरान है मेरा नाम।
इमरान है।
हाँ।
इमरान भाई आप ईमानदारी से बताइएगा, ईमानदारी से, आप वाहबी हैं या सुन्नी हैं?
हाँ बताओ। मैं सुन ली हूँ मैं।
आप सुन्नी है ना?
हाँ।
वही सुन्नी है ना? आप देखिए एक मिनट एक मिनट, आप रुकिए रुकिए, वाहाबी मुसलमानों को आप जानते हैं जिनका संबंध सीधे मक, सीधे मक्का मदीना से होता है, उनके पास तो इतना समय ही नहीं है, उनके पास इतना समय नहीं है कि वो यहाँ पर आके इनके जैसे काम करे, ठीक है। और पहली बात मेरे भाई, वह बोर्ड ने क्या क्या किया आपको नहीं पता है? वह बोर्ड से हिंदू ही नहीं अपितु समस्त मुस्लिम समुदाय भी परेशान है, उनकी संपत्तियां आप जब्त
मुसलमान का जो आम मुस्लिम समाज है उसका फ़ायदा नहीं मिल रहा था उसे, सरकार ने भी आज यही कहा है।
जो मैं वो नहीं कह रहा जो कार्यकर्ता है वो सब गलत कर रहे हैं।
और और रुकिए, कार्यकर्ता नहीं, फिर फिर गलत बात, गलत बात, फिर आपने आरएसएस और बजरंग दल पे उंगली क्यों उठाई?
तो
आरएसएस और बजरंग दल आप आरएसएस
डायरेक्ट आरएसएस बजरंग दल का नाम आपने क्यों लिया फिर?
ये ये Waqf Board के उस पर उंगली उठा रहे हैं उसको बैन कर दो।
और बजरंग दल पे उंगली क्यों उठाए? अरे रुकिए रुकिए रुकिए, एक मिनट एक मिनट, वह बोर्ड से परेशान है पूरा देश, वह बोर्ड से पूरा देश परेशान है, इनको कुछ समझ नहीं आता, इसलिए हम कहते हैं वहाबियों का संगत करिए, उनसे आपको कुछ मिलेगा। आप उनसे नफरत करते हैं, उनकी संगति में जाएं।
सरकार ने कहा है मुस्लिम डेलीगे मुस्लिम डेलीगेशन से हमने बात किया, अलग अलग राज्यों में मुसलमानों की तरफ़ से ही कंप्लेन आ रही थी कि हमें इसका लाभ नहीं मिल रहा है।
ये मुसलमान और क्या, ये मुसलमानों की तरफ से कंप्लेंट आ रही थी और एक बोहरा जो समाज है उनकी तरफ से कंप्लेंट आ रही थी।
हाँ।
अब ये भाई ने ये कहा क्या नाम है उन्नीस सौ सैंतालीस में बना हुआ है, 2014 से पहले, 2014 से इलेक्शन से लोग जो लोकसभा के जो चुनाव हो रहे थे ना, कुछ हफ्ते पहले ही कांग्रेस की सरकार ने 124 प्रॉपर्टी देश waqf board को दे दी थी। ऐसी ऐसी कई जगह कई जमीन देश की प्रॉपर्टीज क्या नाम है उसको दे दी गई। आज waqf board के पास तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा ज़मीन है रेलवे और आर्मी के बाद। भाई कैसे आई, कैसे आई इतनी सारी जगह ज़मीन? वो ऐसे दे दे करके आई जैसे कांग्रेस ने दी। देश की 125 प्रॉपर्टी, ऐसे कई उदाहरण है। इलाहाबाद की हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा था।
तो वैसे भी तो यही बात कर रहे हैं कि मोदी सरकार की नज़र अब हमारी जमीनों पे है, हमारी मस्जिद मजारों पे है।
नजर नहीं, नजर का मतलब होता कुछ और चला जाता है। मैंने क्या कहा, उस ओवैसी ने कहा कि नजर, और मैंने तो नजर, उसकी नजर का जवाब है ना ये। देश की 125 प्रॉपर्टी 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले ही, क्या वो नजर वाली बात है? वहां पर क्यों दे दी? वो तो देश की थी ना, देश की थी। Waqf Board आज बना सैंतालीस में बना है। ये क्या नाम है, ये जगह ज़मीन तो सदियों से पुरानी है, कैसे हो गई?
मेरे भाई मेरे भाई, वह बोर्ड मुसलमानों की आवश्यकता नहीं है, कांग्रेस की आवश्यकता है। समझिए, ये कांग्रेस द्वारा पाले गए लोग हैं। भाई आपको बुरा लगे तो आप मान लीजिए बुरा, इरमान भाई आपको बुरा लगे तो बहुत बुरा मानिए, आपको भी नहीं समझ में आ रहा है आप क्या बोल रहे हैं, आप कांग्रेस की भाषा बोल रहे हैं।
चलो आप बताओ। नहीं आप नहीं मैंने कांग्रेस की बात मैं किसी पार्टी से नहीं जुड़ा भाई।
मैं अब रुकिए, चलिए ठीक है, वक्फ ना आप जुड़े नहीं है तभी Waqf Board के बारे में नहीं जान रहे हैं।
नहीं मैं किसी पार्टी से नहीं जुड़ा।
Waqf Board के बारे में पढ़िए, Waqf बोर्ड आने वाले समय में इनके भी छाती में चढ़ के इनसे कहेगा क्यों, क्योंकि उसको फंडिंग कांग्रेस। भाई कांग्रेस को किसने अधिकार दिया कि तुम देश की राष्ट्रीय संपत्ति, राष्ट्र की संपत्ति Waqf Board के, Waqf Board को दे दो। Waqf Board कौन है? एक प्राइवेट, प्राइवेट प्रॉपर्टी एक तरीके से, वह केवल एक प्रकार के समुदाय के लिए काम करता है। और भी उसके काम क्या है आपको पता है? काम है आतंकवादियों को समर्थन देना, आतंकवादियों के लिए देश के सर्वोच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाना, आतंकवादियों के लिए वकील इकट्ठा करना, आतंकवादियों के लिए फंड इकट्ठा करना, भारत के टुकड़े होने वाले लोगों के लिए फंड देना, और भारत में, भारत में दंगा फैलाने वालों के लिए और दंगाइयों को जो जेल में जाते हैं उनको, भाई साहब आप चले जाइए इलाहाबाद, इलाहाबाद नैनी जेल में, जिस समय जम्मू कश्मीर से सैंतालीस आतंकवादी भेजे गए थे, उनके पास इतनी पैसे थे, इतने पैसे थे, उन्हें कमी नहीं एहसास हो रही है, उनके सबसे लग्जरी जीवन वो जी रहे थे। भाई ये हमारे योगी जी परेशान हो गए, अरे भाई इतना पैसा कहाँ से आ रहा है? पता चला Waqf Board इसके पीछे है। तो Waqf Board का काम जानते क्या है? आपको भी एक दिन ऐसी मानसिकता कर देंगे इमरान भाई कि आप बांग्लादेशी मुसलमान हो जाएंगे। भाई आप नहीं, आप हो जाएंगे। उंगली क्या, देखिए अभी हमारा देश,
नहीं ऐसे ये ये, ये कोई बात
अब तक जो है, अब तक कितनी राष्ट्रीय आपदाओं में Waqf Board ने मदद किया है?
आपको नहीं कह रहे, मैं बता रहा हूँ। और अरशद का नाम ले लिए थे ये,
एक एक नाम एक एक बताओ केवल।
कितनी राष्ट्रीय आपदाओं में Waqf Board ने मदद किया है बताइए आप।
एक बताइए,
अभी बजरंग दल,
इनकी
ये बोलने
hindu परिषद का आप नाम ले रहे थे, अभी अभी वायनाड में, हाँ हाँ हाँ
सुनो सुनो एक नाम है एक
पानी पीना है,
ना
काम बता दो Waqf बोर्ड ने देश हित
हाँ
भाई जो वक्फ बोर्ड की जो मस्जिदें हैं जो इमा, इमाम है उनके लिए वो सैलरी देते हैं।
में किया।
तो अगर किसी चीज़ का कोई नाजायज़ फ़ायदा उठा रहा है भाई उसके लिए तो कोई कौन जिम्मेदार है? भाई सरकार तो है।
कौन जिम्मेदार?
अरे वो है जो तुम खा
सरकारी तो काम करने जा रही है।
तो सरकार इसलिए तो संशोधन कर रही है, इसीलिए तो सरकार संशोधन कर रही है।
रहे हो। सर मैं मैं एक बात कहना चाहता हूँ।
अब हम क्या कहते हैं, हम क्या कहते हैं, हमारे हमारे इमरान भाई, अब्दुल भाई या जो भी और भाई होकर घूम रहे हैं, अगर इनसे दो सवाल पूछ लीजिए
भाई साहब।
होके नहीं घूम रहे हम।
ये भाग जाएंगे। आप हैं नहीं, आप वास्तव में सुने, आप हैं ही नहीं।
अब्दुल नहीं।
अगर आप होते, अगर आप होते तो आप समझदार होते, अगर आप होते तो आप समझदार होते, यकीन मानिए, अगर आप होते तो आप समझदार होते।
नहीं क्या?
लाइए ना, आप ऐसे Waqf Board जैसे क्या कह सकते हैं कि दंगाई संगठन का तुलना आरएसएस और बजरंग दल से ना करते। आरएसएस, आरएसएस और बजरंग दल के एक छोटे छोटे कार्यकर्ताओं को जाकर देखिए।